दुनिया भर में मशबूर इस्लामिक स्कॉलर और प्रीचे मौलाना तारीच जमील के बेटे की गोली लगने से गुई मौट रविवार को दुनिया भर में मशबूर इस्लामिक स्कॉलर मौलाना तारीच जमील के बेटे डॉक्टर आसिफ जमील की गोली लगने से पाकिस्तान में मौट हो गई है मीडिया में कई तरह की खमरे चल रही है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि उनकी गोली बारकर हत्या चुग गई वही कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में उनके आत्मा हत्या की बात कहीं गई है सच क्या है ये तो जाच के बाद ही पता चलेगा आलाकि उडितक डॉक्टर आसिप चमी के भाई उसुफ चमी ने एक प्याल में बताया है कि वो काफी लंबे समय से डिप्रेशन की वालिक से परेशान थे उनका काफी टाइम से इलाज चल रहा था और उनको इलेक्रिक शॉक लिए जाते थे डॉक्टर यूसुफ ने आगे बताया कि रविबार को वो खर्बर अकेले थे उन्होंने अपने सेक्यूरिटी गार्ड की गन से अपने को गोली मार कर खुदखुशी कर ली पुलिस सच पता लगाने को जाच में जुटी है पुलत की जाए तमाशा नहीं है बीडियो मेसेज रिकार्ड करवारा हूँ कि आज शाम को मेरे चोटे भाई आसिन जमीरी की ड़त हो गए जो कि एक बहुत बड़ा हमारी फैमली के लिए इसानिया है लेकिन इस तक्लीफ के आलत में मुझे मीडिया पे इसलिए हाजर होना पड़ा कि बहुत सी नेगटिव खबरें, मुखलिफ खबरें, गलत खबरें मीडिया पर चलाई जा रही है मैं उनकी वज़ात के लिए हाजर हुआ हूँ कि मेरे भाई आसिन जमीर बच्पन से शदीर डिप्रेशन के मरीज से और पिछले छे माँ से उनको जो उनकी बेमारी की शिद्द की वज़ा से इलेक्टिक शौक दगए जा रहे थे ताकि उनकी डिप्रेशन को, उनकी बेमारी को कंट्रोल किया जा सके लेकिन उसके बावजूर में उनको एफ़ाका ना हुआ और आज के रोज वो इत्वाकन घर में अकेले थे और उन्होंने अपनी तकलीफ और अजियत की वज़े से वहर सेक्योर्टी पे तायुनात जो गार था उससे बंदूट ली और उससे अपने आपको उन्होंने शूट कर दी थे इननल्लाही वैने लेही राज्यून इसके लावा जितनी भी बात की जाएं कोई दुश्मनी थी इसी में हमला किया ऐसी कोई बात नहीं है ये ल्ला की तकदीर थी और हम ल्ला के इस फैसे पर राजी हैं आप सबसे द्वाओं की दर्खास है Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh